खूबसूरत, बेदाग और निखरी त्वचा आसानी से नहीं मिलता है, लेकिन ऐसे स्किन सबको चाहिए होता है और इसके लिए आज के दौर में ज़्यादातर लोग केमिकल बेस्ड प्रोडक्ट्स के ऊपर ज़्यादा डिपेंडेंट हो गया है, जो स्किन को फ़ायदा कम और नुकसान ज़्यादा पहुंचाते हैं। तो अगर आप अपने चेहरे को हमेशा के लिए खूबसूरत और ग्लोइंग देखना चाहते हैं तो केमिकल बेस्ड प्रोडक्ट्स के बदले नेचुरल चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल करें। हमारा जो स्किन केयर रूटीन है, जिसका सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है फेस वॉश, जिसका यूज़ हर कोई करता है, लेकिन जो केमिकल बेस्ड फेस वॉश होता है वो आपके स्किन से सारा मॉइस्चर छीन कर स्किन को और भी ज़्यादा रूखे और बेजान बना देते हैं। इसलिए जब भी आप अपने फेस वॉश को चूज़ करें तो ऐसे फेस वॉश को चूज़ करें जो आपके स्किन को ना सिर्फ बाहर से साफ करता हो बल्कि आपके स्किन को अंदर से भी हेल्दी बनाकर रखे। और आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ एक फेस वॉश की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जिसे मैं नेचुरल चीज़ों से बनाऊंगी। और ये फेस वॉश ना सिर्फ आपके स्किन को बाहर से साफ करेगा, साथ ही साथ आपकी स्किन को अंदर से हेल्दी भी बनाएगा और आपकी स्किन को लाइटन, ब्राइटन और वाइटन तीनों ही इफेक्ट देगा। और इस फेस वॉश को बनाने के लिए मेन इंग्रेडिएंट के तौर पर जिस चीज़ का हम यूज़ करने वाले हैं वो है राइस, यानी कि चावल। चावल तो हर एक के घर में मौजूद रहता है और चावल में antioxidants, विटामिन्स, कई तरह के nutrients पाए जाते हैं जो स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। और इसमें स्किन वाइटनिंग एजेंट भी मौजूद रहता है जो स्किन के रंगत को निखारने में मदद करता है, अनइवन स्किन टोन को इवन बनाता है। और aging skin के लिए चावल बहुत अच्छा है क्योंकि इसमें एंटी एजिंग गुण मौजूद रहता है जो एजिंग के प्रोसेस को स्लो डाउन कर देता है, स्किन से फाइन लाइन्स और रिंकल्स को कम करके स्किन को स्मूथ बनाता है। और ये जो homemade rice face wash आज हम बनाने वाले हैं, इसका जो टेक्सचर है, मार्केट वाले जो फेस वॉश आता है बिल्कुल वैसा ही टेक्सचर है इसका, एकदम क्रीमी फॉर्म में है, बिल्कुल भी लिक्विड कंसिस्टेंसी नहीं है इसका। और जब इसे आप अपने फेस पर अप्लाई करेंगे तो ये बिल्कुल वैसा ही झाग बनाएगा जैसा कि फेस वॉश होता है। मतलब जिस फेस वॉश का आप इतने दिनों से आज तक यूज़ करते आ रहे हैं बिल्कुल वैसा ही झाग बनाएगा, आपको लगेगा ही नहीं कि इसे आपने घर पर तैयार किया है। और इस फेस वॉश को बनाने के बाद मैं इसे अपने फेस पर लगाकर भी आप लोगों को दिखा दूंगी ताकि आपको पता चले कि ये फेस वॉश वाकई में जैसा मैं कह रही हूँ वैसा है या नहीं। तो चलिए अब देख लेते हैं कि इस rice face wash को तैयार कैसे करना है।
सबसे पहले हमें चाहिए राइस यानी कि चावल। आपके घर में जो भी चावल है आप उसी को ले सकते हैं। इसके बाद इस चावल को हम नाप लेंगे क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है इस फेस वॉश को तैयार करने के लिए कि कितना अमाउंट चावल आप ले रहे हैं। तो मैं यहाँ पर एक कप ले रही हूँ और उस कप के हिसाब से नाप लूँगी। तो लगभग मैं यहाँ पर आधा कप जितना चावल ले रही हूँ। आप इससे कम भी ले सकते हैं, ज़्यादा भी ले सकते हैं। आप एक कप चावल भी ले सकते हैं या फिर एक चौथाई कप चावल भी ले सकते हैं। वो आपके ऊपर डिपेंड है कितना अमाउंट फेस वॉश आपको तैयार करना है। अब एक दूसरा बोल लेकर उसमें हम चावल को डाल देंगे, फिर इसे पानी से अच्छी तरह धो लेंगे। कम से कम तीन से चार बार हम धो लेंगे।
और इसे धोते वक्त इस बात का ध्यान रखिए कि इसे बहुत बार नहीं धोना है। आप आठ दस बार धो रहे हैं तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि आप ज़्यादा टाइम चावल को धोएंगे तो चावल में मौजूद न्यूट्रिशनल प्रॉपर्टीज़ भी पानी के साथ धुल जाएगा। इसलिए कम से कम तीन से चार बार धोए, वही काफ़ी है। और तीन चार बार धोने के बाद जब आपको एकदम साफ पानी दिखने को मिल जाए, जैसा यहाँ पर दिख रहा है, आप देख सकते हैं कि ये एकदम साफ पानी निकल गया है, तो आप समझ जाए कि चावल धोना कंप्लीट हो गया है। अब आपको क्या करना है, इस चावल में पानी ऐड करना है। जिस कप के हिसाब से आपने आधा कप चावल लिया था उसी कप के हिसाब से एक कप पानी ऐड कर देना है। अगर आप एक कप चावल लेते हैं तो दो कप पानी ऐड करें, एक चौथाई कप चावल लेते हैं तो आधा कप पानी ऐड करें। मतलब जितना अमाउंट आपको चावल चाहिए उससे डबल अमाउंट में पानी ऐड करना है। अब इसे ढक कर तीन घंटे के लिए हम रख देंगे। तीन घंटा हो चुका है। अब इस प्लेट को हम बोल के ऊपर से निकाल लेंगे। इस चावल को आप चार से पाँच घंटे या फिर ज़्यादा टाइम भी भिगोकर रख सकते हैं, लेकिन मिनिमम तीन घंटा भिगोकर आपको रखना ही है। तीन घंटे के अंदर ही आप देख पाएंगे कि चावल जो है वो काफ़ी सॉफ्ट हो गया है। अब इस चावल को इसके पानी के साथ ही ब्लेंडर में डाल दें और फिर इसका एक पेस्ट बना लें। ये जो चावल का पेस्ट हमने तैयार किया है इसी से हम फेस वॉश अभी नहीं बनाएंगे, क्योंकि अभी भी इसमें चावल के मोटे पार्टिकल्स मौजूद है। अगर इससे हम फेस वॉश बनाने जाएंगे तो वो फेस वॉश कम और स्क्रब ज़्यादा बन जाएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, एक दूसरा बोल लेना होगा, फिर इसके ऊपर एक छन्नी को रख दीजिए कुछ इस तरह से। अब जो चावल के पेस्ट को हमने तैयार किया है उसे इस छन्नी की मदद से छान लें। एक चम्मच से हिलाते हुए इसे छानें और इसे छानने के लिए आप छन्नी के जगह पर किसी कॉटन क्लॉथ का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चावल का जो मोटे पार्टिकल्स है वो छन्नी में रह गया है। इसे आपको फेंकना नहीं है, आप इसमें थोड़ा सा हनी ऐड करके इसे स्क्रब की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। सेम तरीके से बाकी चावल के पेस्ट को भी हम छान लेंगे। मैं यहाँ पर छन्नी का यूज़ कर रही हूँ, इसलिए मुझे बार-बार छानना पड़ रहा है थोड़ा-थोड़ा करके। अगर आप किसी कॉटन क्लॉथ का यूज़ करते हैं तो आपको ऐसा करना नहीं पड़ेगा। आप सारे पेस्ट को एक ही साथ कॉटन क्लॉथ में डाल दें और उससे प्रेस करते जाए। आप जैसे जैसे प्रेस करते जाएंगे चावल का जो स्मूथ पेस्ट है वो बनता जाएगा। तो यहाँ पर चावल का एक स्मूथ पेस्ट हमें मिल गया है और पहले वाला जो पेस्ट था उससे काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है इसका टेक्सचर, और इसी से हम फेस वॉश बनाने वाले हैं। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हम जो ले रहे हैं वो है डव सोप। अब इस सोप को हम एक ग्रेटर के हेल्प से ग्रेट कर लेंगे। अगर आप डव सोप यूज़ करना नहीं चाहते हैं तो इसके जगह पर आप किसी बेबी सोप का भी यूज़ कर सकते हैं, उसमें केमिकल्स काफ़ी कम होता है। और अगर आप अपने फेस वॉश में कोई भी सोप बेस यूज़ करना नहीं चाहते तो इसके लिए आप बेबी वॉश या फिर लिक्विड कैस्टिल सोप का भी यूज़ कर सकते हैं। सोप को हमने अच्छी तरह से ग्रेट कर लिया है। इसके बाद एक पैन या फिर बर्तन को गैस के ऊपर चढ़ा देंगे। फिर जो चावल के पेस्ट को हमने तैयार करके रखा था उसे इसमें डाल देंगे। इस चावल के पेस्ट को कुछ देर तक हमें पका लेना है।
और इसे पकाते वक्त गैस का फ्लेम एकदम लो रखना है, इसे मीडियम या हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी मत रखें और एक चम्मच की मदद से इसे कंटिन्यू चलाते जाए ताकि ये बर्तन के नीचे ना लगे। और अगर आपको लगे कि ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा बन गया है तो इसमें आप थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। पानी ऐड करने के बाद हम इसे चम्मच की मदद से फिर से चलाएंगे और इसे चलाना बंद आपको करना ही नहीं है। अगर आप इसे चलाना बंद कर देते हैं तो फिर ये बर्तन के नीचे पूरा लग जाएगा और ये फेस वॉश अच्छी तरह से नहीं बन पाएगा। कुछ देर तक पकने के बाद जब ये एकदम थिक क्रीम जैसा बनने लग जाए तब इसमें सोप ऐड कर देना है। मतलब कि जिस सोप को हमने ग्रेट करके रखा था उसे हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। और यहाँ पर हम लगभग टू टेबलस्पून ग्रेटेड सोप डाल रहे हैं। अगर आप फेस वॉश में ज़्यादा झाग चाहते हैं तो आप ज़्यादा सोप भी ऐड कर सकते हैं। सोप को डालने के बाद हम चम्मच से इसे फिर से मिला देंगे ताकि ये सोप अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए और इस चावल के पेस्ट के साथ मिल जाए। तो ये दोनों अच्छी तरह से मिक्स हो गया है और आप देख ही सकते हैं यहाँ पर थोड़ा बहुत झाग भी बन गया है। जब ये इस तरह का बन जाए तब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे निकाल लेंगे। हमने इसे एक बोल में निकाल लिया है और इसे निकाल लेने के बाद कम से कम 15-20 मिनट के लिए इसे ठंडा होने के लिए रख दे। ऑलरेडी हमने इसे ठंडा कर लिया है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे ग्लिसरीन, वन टीस्पून जितना ग्लिसरीन यहाँ पर हम डाल रहे हैं। नेक्स्ट जो इंग्रेडिएंट हम ऐड करने वाले हैं वो है विटामिन ई के कैप्सूल। एक कैप्सूल को छेद करके इसके अंदर का जो ऑयल है उसे हम इसमें डाल देंगे। और लास्ट में हम ऐड करने वाले हैं रोज़ वाटर। लगभग टू टू थ्री टीस्पून जितना रोज़ वाटर यहाँ पर हम डाल देंगे। अब इसे चम्मच की मदद से मिक्स कर लेंगे ताकि सारे इंग्रेडिएंट्स आपस में अच्छी तरह से मिल जाए। और ये हमारा राइस फेस वॉश तैयार है। अब देख लेते हैं इसे स्टोर कैसे करना है और कितने दिन के लिए स्टोर करना है। इस फेस वॉश को स्टोर करने के लिए मैं यहाँ पर एक पंप बॉटल का यूज़ कर रही हूँ। आपके पास जो भी बॉटल अवेलेबल है आप उसी का यूज़ कर सकते हैं, चाहे वो प्लास्टिक का हो या फिर ग्लास का। लेकिन जिस बॉटल का भी आप यूज़ कर रहे हैं इस बात का ध्यान रखें कि वो एकदम क्लीन और ड्राई रहना चाहिए। और इस फेस वॉश को आप ज़्यादा क्वांटिटी में ना बनाएं तो ही अच्छा रहेगा, क्योंकि ये नेचुरल बेस्ड प्रोडक्ट है, इसमें कोई भी केमिकल्स या फिर प्रिजर्वेटिव ऐड नहीं किया गया है, जिसके कारण इसे आप ज़्यादा दिन के लिए स्टोर करके नहीं रख पाएंगे। इसे आप कम क्वांटिटी में बनाएं, कुछ दिनों के अंदर ही इसे ख़त्म करें और फिर से नया बनाकर यूज़ करें। फेस वॉश को हमने बॉटल में भर लिया है और अब इसके ढक्कन को हम बंद कर देंगे। इस फेस वॉश को आप कम से कम सात दिन तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और डेली इस फेस वॉश को यूज़ कर सकते हैं। अब इस फेस वॉश को मैं अपने चेहरे पर अप्लाई करके आपको दिखा देती हूँ कि ये कैसा बना है। सबसे पहले अपने चेहरे को हल्का सा गीला कर ले। मैंने ऑलरेडी अपने चेहरे को गीला कर लिया है। इसके बाद इस फेस वॉश को आप अपने हाथों पर ले लीजिए। अब इसे हल्के हाथों से सर्कुलर मोशन में मसाज करते हुए अपने चेहरे के ऊपर अप्लाई कर ले।
जैसे जैसे आप इसे मसाज करते जाएंगे इस फेस वॉश का झाग भी बनता जाएगा। इसे कितनी देर तक मसाज करना है? लगभग 60 सेकेंड्स यानी कि एक मिनट तक इस फेस वॉश से आप अपने चेहरे की मसाज कर लें। और एक मिनट तक मसाज कर लेने के बाद अपने चेहरे को नॉर्मल पानी से या फिर हल्के गुनगुने पानी से धो लीजिए।
इस फेस वॉश को आप अपने घर पर ज़रूर बनाएं और डेली दिन में दो बार इसी से अपने चेहरे को क्लीन करें। कंटिन्यू एक हफ्ते तक इसका यूज़ आप करते जाएं। एक हफ्ते बाद आप खुद फील कर पाएंगे कि आपका स्किन पहले से काफ़ी ज़्यादा बेहतर बन गया है, क्योंकि ये फेस वॉश ना सिर्फ आपके स्किन को बाहर से क्लीन करेगा बल्कि आपकी स्किन को अंदर से भी हेल्दी बनाएगा और आपकी स्किन को बिल्कुल भी ड्राई नहीं होने देगा। तो अगर कुछ नया सीखने को मिला हो, कुछ नई इन्फॉर्मेशन मिली हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दे, अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन तक भी ये इन्फॉर्मेशन पहुंचे। और और भी नए नए वीडियो अगर आपको देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर दे। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नए वीडियो के साथ।